करने है कि गाइक हैंक विलकम आल आप वेयो दोस्तों को सौंगेते हैं टौप मोस्त आई-Educationale अपलेटफोर अन्छ पार्वन अपर प्रेट्पर्वम पर अदेश णेल के ऐतैंदेड़ अप्रिट्चिंभर अडियों को जैसे सका आइडिया है कि इस पंडिकल चैनल पर बेस्ट टॉपिक है वो विदिन 10 मिनिट जो है वो डिसकस किया जा रहे हैं जैसे कि आपको जो है वो चोटे से टॉपिक के लिए लॉंग डूरीशन वाले जो आप से न होते हैं उनको फॉलू करने की चरूरत नहीं है चलिए जल्ले सुरू करते हैं अपना आज का आज का अजका है आज का अज यहां पता समय कया ठारषिटाव के लेकर में आगा करने तेसे हैं टोपिक है अज IG ट्रॉपिक का आज का adalah दिए कंटने जो हुत अभिक है आज काक्रेंग फिसले घट राहसां से कोलिए आरे नाह प्लीใ वा टॉप लेबल और रसास पेपर अड़ एरिया अफ रिशर्ज हो था हो CFD यानि कम्पुटिशनल फ्लेफ डानेमिक्स था और आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो अनसेट नंबर पे बात करने वाले हैं यानि फिसिकल सेगन्स आप नसेट इसका सीफिकल क्या होता है अगर हम बात करें जैसे ही रांसफर के तीन इवर मोड टी है कंड़ुट्शन, celebrity mention च्श्याप्ट होता है तो यानिय है रेग्स एठ्सटेनल मेडियोम या बेना कसी कारियार या बेना किसी medium के भी possible है बट conduction and conviction जो है वो बिना किसे medium के या बिना किसे carrier के possible नहीं है तो यह बोला जाता है कि जैसे अगर अफ़ लिक्विड मेडियम में या fluid के medium में देखें तो fluid के medium में जो आपका carrier है वो आपके fluid के molecules है तो fluid में जो है वो mainly conduction होगा या conviction होगा यह अपने को तो अज़स्ट करना होता है यह कितने पर्षन से आपका कौन सा मोड अमिनिशन में होगा तो उसके लिए बेसिकली हम लोग जो है वह नसट नमबर को यूज़ करते हैं तो नसट नमबर जो होता है वह फ्लिवड के के लिए कुण्ड़क्शन को Conviction से Compare करता है उसके अंधर जो Conviction का Resistence है उसे के Conviction से Compare करता है जिससे कि हम यह पता लगा सकें कि कि कितने Person Conviction है और कितने Person Conviction है clear तो अगर वो etu होगा कैसे होगा हो फो तो रहा को है यह हमारा विल्क क्यार को हुए जा रहा नि ज complotator डिजुड के ऐसे ने सब्सक्रांब हो गया या यहां X is equal to zero हो गया और आपने बोला कि जो surface का temperature है प्लेट के जो surface का temperature है दोस्स यह हमारा RTS या TW है TS है यह आपने बोल सकते हैं यह T up the wall है और यहां से जो fluid हमारा आ रहा है जो fluid हमारा यहां पे प्लेट पे flow करने वाला है दोस्स इसका temperature जो है वो T infinity है और यह temperature जो है वो heated surface है आपका जो surface है और fluid जो है यह आपका cold medium है यह cold fluid अपने बोल सकते हैं यह fluid है अब जैसे fluid यहां पर आएगा तो क्या होगा बोलो यहां से आप fluid जैसे आता है तो attach layer जो fluid की होती attach layer जो होती इसमें आपका pure conduction होता है इस attach layer के अंदर अगर आप देखोगे तो नीचे से heat जो अंदर penetrate करेगी तो यह pure conduction के त्रुआएगी यानि अगर आपन देखें यहां पर तो minus का k of f and area and यह dty by dty by dty हो जाएगा at y is equal to 0 at y is equal to 0 तो अगर आपन यहां पर radiation के heat transfer को neglect करते हैं तो यह फ्रदर जो heat आगे की तरफ dissipate होती है यह दो mode से fluid में dissipate होती है कुछ heat जाती है q.conviction से कुछ heat जाती है q.conviction से और कुछ heat जो है आगे की तरफ dissipate होती है due to a conviction due to a conduction due to a conduction due to conduction अगर यहां पर अगर आप थोड़ा सा समझोगे और थोड़ा सा दीखोगे तो जो conviction से heat जो जा रही है conviction से जो heat जा रही है इसको आगे जाने के लिए r of conviction मिलेगा r of conviction और इधर जो heat जा रही है इसको यहां पर रास्ते में जो है r of conduction मिलेगा तो नसेट नमबर जो होता है वो compare करता है fluid के ही conduction को उसी के conviction से जैसे bio क्या करता है कि जो है body के conduction को compare करता है outer conviction से वैसे यह जो होता है conduction जो होता है conduction resistance जो होता है यह हमारा fluid का ही conduction होता है fluid का ही conduction होता है और उसी के conviction से जो है वो दोस्त ये compare करता है fluid के conviction से ही जो है ये compare करता है और जो fluid का conduction resistance होता है fluid का जो conduction resistance होता है दोस्त ये अपन बोल सकते हैं ये हो जाएगा LC and divided by K आप the fluid and area हो जाएगा और conviction जो होगा जो ये conviction होता है ये हमारा हो जाएगा 1 by H and surface area हो जाएगा तो अगर आपन इन दोनों की values यहाँ पर put up कर दे दोस्त यहाँ पर दोनों की अगर हम लोग values put up कर दें तो यहाँ पर जो अपना Nusit number निकल के आएगा Nusit number जो होगा ये अपना LC divided by K आप the fluid and multiplied by area हो जाएगा की आप the fluid निकलाएगा HLC भाई की आप the fluid जहाँ पर H जो होता है वह हमारा Convective heat transfer coefficient है Convective heat transfer coefficient है Convective heat transfer coefficient है Convective heat transfer coefficient होता है Convective heat transfer coefficient है अपने इसको बोल शक्ते हैं और यहां पर नसेट नमबर जब निकालोगे तो यह निकल किया जाता है function of renault and printl function of renault and printl निकल कियाता है forced conviction के लिए forced conviction के लिए यह यहां से एक number और बनता है जिसको हम बोलते हैं दोस्त पेकले number clear पेकले number होता है that should be a multiplication of renault and printl जो होता है इसको modified renault number भी बोलते हैं तो यह हमारा function आप जो है वो पेकले number होता है function आप पेकले number clear तो यहां से अपन यह बोल जाकते हैं तो आप यह थोड़ा सा याद रखना दोस्त जो नसेट number होता है वो compare करता है fluid के ही conduction को उसी के conviction से जबकि बायोट number जो होता है वो compare करता है heat transfer को करने के लिए पिक करने के लिए बहुत आगे detail में भी और कुछ है और भी बहुत कुछ है इतना more than enough clear चलिए तो आगे topic हम लोग यहीं पर रोपते हैं आगे फिर next topic के साथ आपको मिलेंगे अनकेटमी प्रफाइल और जो मेरा वीडियो सेजन चल रहा है लेट्स क्रैक अगेटन यसी वाले चैनल पर उसके लिए नीचे बॉटम में लिंक दिया हुआ है वहां पर जाकि करेंse आप दो उसे फालु कर सकते हो और वीडियो को लाइक काण्या फािडियो को प्स अजिस्क्राइब करना मत भूली तानकी थेंक देस्ट आंक्यों तानकीओ था निम्तल ऐख करें standing